यह Bible in One Year का हिंदी प्रक्रण है, 271 दिन, साथ जीवन बदल देने वाली आदतें सालों से Bruce Trida एक नास्तिक वकील थे, वह कभी चर्च नहीं गए यदि पी उनका परिवार जाता था अधिकतर सब्ता की छुटियों में वह गॉल्फ खेलते थे, आखिरकार उनकी पत्नी और तीन बेटियों के द्वारा मनाये जाने पर वह अलफा में आए, वह बहुत ही विवाद करने वाले और आकरमक थे, कोई भी सत्र उन पर प्रभाव नहीं बना पाया, और शिक्षा के अ बुराई की ताकत में विश्वास किया है, आज रात मुझे यह बात समझ में आई, कि यदि बुराई की ताकत है, तो विश्वास करना पड़ेगा कि भलाई की सामर्थ भी है, उस रात ब्रूस एक मसीही बन गए, तब से लेकर वह चर्च में एक कटिबद सदस्य हैं, एक बहुत ही शक्तिशाली और प्रभावी सेवकाई के साथ सैंकड़ों लोगों के जीवन को प्रभावित करते हुए। पाप और व्यसन आज का लेखांच हमें दिखाता है कि लड़ाई परमेश्वर की विजई सामर्थ के द्वारा जीती जाती है। बजन सहीता 114 का 1 से 8 बंधन और दासत्व के ऊपर विजई। बजन सहीता के लेखक बताते हैं कि कैसे इस्राइल मिश्र में बंधन और दासत्व से छुड़ाया गया। परमेश्वर की विजई सामर्थ ने उन्हें मिश्र मेश्रे और समुद्र से बाहर निकाला, समुद्र देखकर भागा। उनके लोगों के साथ परमेश्वर की उपस्थिती ने इस्राइलियों को विजई दिलाई। उनकी उपस्तिती चटान को जल का ताल, चकमक के पत्थर को जल का सोता बना डालता है परमेशवर का चरित्र उनके लोगों पर निर्गमन में प्रगट हुआ जब परमेशवर ने उनके लोगों को सताव से मुक्त किया उनकी विजई सामर्थ और उपस्तिती के द्वारा यह बात स्पष्ट करते हुए कि दासत्व बुरी है जिससे परमेशवर लोगों को मुक्त करना चाहते हैं आज के नए नियम के एक बड़े प्रश्न को समभोधित करने में यहां हमारी सहायता करता है जिसमें पॉलूस दास और मालिक को दर्शाते हैं इफिसियों 6, 5-9 क्यों पॉलूस ने दासत्व को समाप्त करने का प्रयास नहीं किया हमें याद रखनी की आवशकता है कि उन दिनों में मसीहियों की संख्या कम थी और उनका सताव होता था और वे इस अवस्था में नहीं थे कि इस चीज को समाप्त कर पाएं जो प्राचीन विश्व में एक यूनिवर्सल संस्था थी केवल रोमन सामराज में लगभग साट मिलियन जन संख्या का एक बड़ा प्रतिशत लोग दास थे जैसा की F.F. Bruce लिखते हैं सुसमाचार के सिधान्त को स्पष्ट रूप से बताना बहतर था मसी में ना कोई दास ना कोई मुक्त है गलातियों 3 का 28 और उनको छोड़ देना चाहिए था ताकि वह अपना असर इस बुरे और दुष्ट सामराज में प्रगट करें परमेश्वर लोगों को मुक्त करना चाहते हैं दासत्व से और सताव से जो आज के दिन दास अनुभव करते हैं और पाप और व्यसन जैसे की शराब, काम, अत्यधिक खाना, ड्रग्स या यौन सम्मंद पर निर्भरता के प्रती हमारे दासत्व से और भविश्य में जब इश्यू विजई सामर्त में आएंगे परमेश्वर सभी को हर प्रकार के दासत्व से छुडाएंगे परमेश्वर आपका धनिवाद की आप मुझे मुझे मुक्त करते हैं मेरे साथ आपकी उपस्थिती के द्वारा और आप चटान को पानी में बदल देते हैं और चटान को पानी के सोते में आपकी पवितरात्मा के द्वारा जो की मुझ में रहते हैं नयानियम, इफिसियों 6 का 1 से 24, शैतान की चालों के उपर विजय हमारी लड़ाई तीन सहभंद से है रैनियरो केंटल में सा लिखते हैं विश्व, शरीर और शैतान हमारे आसपास के शत्रू, हमारे अंदर के शत्रू और हमारे उपर के शत्रू परमेश्वर की विजय सामर्थ पर भरोसा करने का यह अर्थ नहीं है कि हम निश्क्री हैं पॉलूस बताते हैं कि लड़ाई को जीतने के लिए आपको अपने जीवन के लिए उत्तरदाईत्व लेने और प्रभू में मजबूत बनने की आवशक्ता है हमें कारी करने की आवशक्ता है पॉलूस इन पदबंदों का इस्तिमाल करते हैं पहन लो, डटे रहो और द्रता से खड़े रहो सक्रिय बनो, बुरी आदतों को अच्छी आदतों के साथ बदल कर पॉलूस साथ जीवन बदलने वाली आदतों को बताते हैं जो आपको अपनानी चाहिए सत्य ने अपनी कमर कसकर और सत्य निष्ठा की जिलम पहन कर सच्चाई पर ध्यान दो, पारदर्शिता और प्रामानिकता, कपटीपन के विरुद्धार्थी है हमें सिक्षा की सच्चाई पर भी ध्यान देने की आवशक्ता है जैसा की पवित्रशास्त्र में प्रगट है दोनों ही इश्व में है, जिसने कहा मैं सत्य हूँ, यहोना चवदा का छे नमबर दो, छोटी गिंती रखो सत्यनिष्ठा की जिलम पहन कर इफिसियों छे का चवदा इश्व ने अपनी जान दी ताकि आप परमेश्वर की सत्यनिष्ठा ग्रहन करें जब आप गिर जाते हैं तब जल्दी से उठ जाईए परमेश्वर और दूसरों के साथ सही संबंद बनाए रखिए नमबर तीन, सक्री रूप से शामिल हो जाईए पाउ में मेल मिलाप के सुसमाचार की तैयारी के जूते पहन कर यहाँ पर शायद से पौलूस के दिमाग में पुराने नियम का वचन था देखो, पहाडों पर शुप सुमाचार का सुनाने वाला और शांती का प्रचार करने वाला आ रहा है नहूम एककपंद्रा शैतान सुसमाचार से नफरत करता है क्योंकि यह जीवन बदलने के रहे परमेश्वर के सामर्थ है पॉलूस ने इफिसियों के मसीहियों से उनके लिए प्रार्थना करने को कहा और मेरे लिए भी कि मुझे बोलने के समय ऐसा प्रबल वचन दिया जाए कि मैं साहस के साथ सुसमाचार का भेद बता सकूँ इफिसियों 6 का 19 नमबर 4 कठिन समय में परमेश्वर पर भरोसा कीजिए और इन सब के साथ विश्वास की ढाल लेकर स्थिर रहो जिससे तुम उस दुष्ट के सब जलते हुए तीरों को बुझा सको तीर ऐसी चीज है जूटी, आत्मगलानी, शर्म, संदेह, अनाग्यकारिता, द्वेश और डर नमबर 5 दिमाग की लडाई जीत लो उद्धार का टोप ले लो लडाई हमारे दिमाग में जीती यहारी जाती है इसलिए यह महतुपून है कि हम विचार को कैद करके मसी का आग्यकारी बनाएं दूसरा कुरंथियों 10 का 5 नमबर 6 अपने आपको परमेश्वर के वचन में भिगो दो आत्मा की तलवार जो की परमेश्वर का वचन है इफिसियों 6 का सत्रा जब प्रहार सहर है हो तब बाइबल का इस्तेमाल कीजिए जैसा की इश्व ने किया जब जंगल में उनकी परिक्षा हुई मत्ती 4 का 1 से 11 नमबर 7 निरंतर प्रार्थना करते रहिए हर समय और हर प्रकार से आत्मा में प्रार्थना और विनती करते रहो परमेश्वर आपका धनिवाद की यदिपी मैं अपने आप में सामर्थ हीन हूँ पर परमेश्वर के हतियार के साथ इश्व की सामर्थ और पवित्रात्मा की सामर्थ के साथ मैं आपकी विजए का अनुभव कर सकता हूँ पुराना नियम नहूम एक का एक से तीन के उननीस तक बुराई के बलों के उपर विजय हम सभी कठिन समय से गुजरते हैं इश्व ने हम से कहा कि परिशानी से आश्चर चकित मत हो यहोना 16 का 33 लेकिन आप से वाइदा किया गया है कि आप जैवन से बढ़कर है मसी के द्वारा जो आप से प्रेम करते हैं उन प्रतिग्याओं से शांती प्राप्त कीजिए जो परमेश्वर ने तब अपने लोगों से किये थे जो अब भी हम पर लागू होते हैं यहोवा भले हैं संकट के दिन में वह द्रडगड ठहरते हैं और अपने शरनागतों की सुधी रखते हैं नहूम एक का साथ सामराज आते और जाते हैं एक बार बिटिश सामराज विष्व पर प्रभुता कर रहा था अब नहीं इस तरह से रोमन सामराज और हर दूसरे सामराज आये और गए नहूम ने लिखा अशूर सामराज्य विश्व पर प्रभुता करता था और अपराजय लगता था 612 BC में नहुम की पुस्तक लिखे जाने के थोड़े समय बाद निनुवे अशूर सामराज्य की राजधानी को बैबिलोन और मिद्यानी ने जीत लिया नहुम परमेश्वर के लोगों को आश्वासन देते हैं जो शक्तिशाली सेना के द्वारा घिर चुके हैं कि परमेश्वर नियंत्रन में हैं और प्रत्वी की कोई सामर्थ उनके विरुद्ध खड़ी नहीं रह सकती है दोका एक से तेरा संदेश यह है इस शत्रु को मत देखो या इससे भईभीत मत हो उस चीज से उनका न्याय होगा जो हम पर लागू होता है यूजीन पिटिसन तीसरे अध्याय में निनुवे की बुराई का वरणन किया गया है हाई उस हत्यारी नगरी पर वह तो चल और लूट के धन से भरी हुई है लूट कम नहीं होती है जो छिनाल के द्वारा जाती-जाती के लोगों को और टोने के द्वारा कुल-कुल के लोगों को बेच डालती है तीन का एक और चार यदि प्रत्वी के इस राज्य का अंत अच्छा समाचार था एक पंद्रा जिसने इतनी रहत और आनंद लाया तो बुराई के आत्मिक बलों के ओपर इश्यू की विजई ने हम पर कितनी रहत और आनंद लाना चाहिए मसीहियों के रूप में हम अब भी शत्रों के द्वारा गीरे हुए हैं जो विष्व शरीर और शैतान के रूप में है लेकिन क्योंकि हमारा परमेश्वर हमारे साथ है हम जानते हैं कि हम उनकी विजई सामर्थ को देखेंगे परमेश्वर आपका धनिवाद की आप बुराई के किसी भी आत्मिक बल से अधिक शक्ति शाली है आपका धनिवाद की परेशानी के समय में आप एक शरण स्थान है और आप उनकी चिंता करते हैं जो आप में भरोसा करते हैं आज मेरी सहायता कीजिये की आप में और आपकी विज़ई सामर्थ में भरोसा करूँ बजन सहीता 114, 7-8 वो चटान को जल का ताल, चक्मक के पत्तर को जल का सौता बना डालता है परमिशर कटिन स्थितियों को फलदाई स्थान में बदल सकते हैं आज का वच्चन यहोवा बला है संकट के दिन में वो द्रडगट टहरता है और अपने शरणागतों की सुधी रखता है नाहूम एक का साथ